सूपरभाइट बच्चो बच्चो आज मैं आपको करवाने लेगी हूँ अंग अहा सिर्फ हमारे दो शर्प्ट रहगे से अभी तेक हमने किया था अ से आउतर अब मैं कराऊंगी सिर्फ दो शर्प्ट अंग अहा फिर उसके बाद हम वेंजन शुरू करेंगे तो मैंने आज अहा कराना है और मैंने आपको कराना है चित्र देखकर वर्ण लिखो और साथ में मैंने आपको कराना है सही मिलांग करो तो दो चीज़े आज हमने करनी हैं तो सबसे पहले तीन चीज़ें तो सबसे पहले हम फर्स्ट प्रेज करेंगे अंग और अहा तो सबसे पहले कैसे ज दूसरा शर्प्त आहां आपके पेज के ऊपर यह चार बार आ जाएगा आपने फोर टाइम लिखना है यहां आगे दो बिंदियां डालते हैं ठीक हो तो इसको यह देखो मैं तो यहां पर डिवाइड करने लिए एक पेज आपने यह करना है फोर दो बार लिखना दो बार फि अंग अंगूर ऐसे सेव डालके उपर सिर्प बिंदि लगानी है यह अंग है ऐसे अ डालके पूरा उपर ऐसे और आगे दो बिंदियां लगानी है यह ऐसे विसरग तो यह क्या बन गया अहां अंग अ पूरा पेज करना आपने ऐसे चार बार लिखना यह दो बार एक और दो बार, एक पेस पे आपका four time आ जाएगा, clear, ऐसे, अंग, और साथ में, आहाँ, clear बचा, ऐसे, अंग, आहाँ, clear, ऐसे, सुन्दर, सुन्दर, ठीके, पोर टाइम आपने चार बार ये चीज लिखनी है और पढ़नी भी है, अंग, अंगूर होता है, अहाँ, खाली, एक сильно आंग का क्या होता है, अंगूर, अखाली, इसके बाद आपने ओ से अशा तक पूरा लिखना है, कैसे लिखना है, मैं अभी बताती हूँ, ओ से अशा तक, अब मैं यहाँ पर लिखनी रही हूँ, आपको ऊपर बता रही हूँ, क्योंकि मेरे पास lines कम है, तो मैं यहाँ पर आपने अपनी line के ऊपर लिखना है, A से आखा तक, clear, और जितनी जितनी line है, जितनी word मैं एक line मैं लिखोंगी, आपने भी उतने उतने ही लिखने हैं, यह दे कुसरा है, A, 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 यह आपने sound ध्यंग से सुननी है और लिखनी है, यह देखो, A, A, फिर है, I, यह देखो, I, फिर है, I, ऐसे, clear, यह एक page मैं यहाँ, page सीधी, ऐसे लाई वेगा होगी, आपके यह one page हो गया, यह second page हो गया, ठीके, आपने यह अच्छी तरह से करना है, पढ़ना भी है, A, A, I, I, clear, यह छोटी वाज है, I, की, यह लंबी, और line यह टच करके लिखना है, सुन्दर writing में, ठीके, उसके बाद A के बिलकुल लीजे, यहाँ पे, U, यह देखो, और उपर sleeping line, ऐसे ही, U, ऐसे, यहाँ pencil लेकी जानी है, फिर अंदर को अपनी दरब को, और यहाँ पे sleeping line, ओ, फिर E छोटी के नीचे, बिलकुल यहाँ पे, R, ऐसे, clear, ऐसे, फिर इसको उपर लेकी जाना है, ऐसे, फिर यहाँ पे, C डालनी है, आदी line तर, फिर यहाँ पे line लगानी है, जो इदर touch नहीं करनी चाह लेकी पे, यहाँ री, यह बिलकुल E के नीचे, A के नीचे, U, A के नीचे, U, A के नीचे, U, ऐसे, इस line में तीन लक्षर आएंगे, तीन वरन आएंगे, इसमें चार आएंगे, यह ज़रूर ध्यान रखना है आपने, लिखते समय, एक ही line में चाहँ आज है, पांस बर्च इसमें यह second line में, अब next line में, यह देखो, A, ऐसे, पहले सीधा बन, फिर slanting line, ऐसे, फिर यहाँ इसको curve दे देना है, ठीके, फिर अगे इसके बिलकुल parallel line लिखनी है, लेकिन इसको यहाँ से गोल कर लेना है, यह अंदर touch नहीं करनी, और उपर slipping line, यह है A, ठीके, again ऐसे ही, फिर A, ऐसे, slanting line, यहाँ curve दे दिया, इसके बिलकुल parallel में line लगाई, ऐसे, ठीके, और उपर line लगा दी, यहाँ circle लगा के line लगा नहीं, ऐसे, A, A, अब बोलने में ही पता चल रहा है, कि दोनों में अंतर है, यह A है, तो यह A, clear, इसी थरह, री के बिलकुल नीचे O, ऐसे, पहले A लिखना है, यह देखो, A, अनारवला, फिर इसके साथ एक और 1 डालना है, और उपर circle लगा के, तो यह क्या बन जाएगा, O, इसको भी यहाँ touch नहीं करना, clear, इसके साथ touch नहीं करना, line इदर ही रिखनी है, फिर यहाँ पे बड़ी के बिलकुल parallel नीचे आके, आओ, फिर है अंग, अब A के नीचे अंग, यहाँ पे ऐसे, A के नीचे क्या लिखना है, अंग, और O के नीचे अहा, clear, यह देखो, अहा, समझा गी, क्या है यह अंग, अहा, और यहाँ पर हमने अगले पेज़ पर किया अ से अ तक तो पहले क्या लिखा फिर आ, फिर इ, फिर इ, फिर उ, फिर उ, फिर उ, फिर रि रिशी ठीक है, फिर ए, ए, ओ, आउ फिर अन, अहा तो यह था आपका औ से अहा तक एक पेज, ठीक है, आपकी नोटबुक के उपर यह टू टाइम्स आ जाएगा एक पेज के उपर आपने एक बार लिखना है, फिर एक लाइन चोड़ना है फिर दूसरी बार लिखना है तो यह ऐसे करना है इसके बाद मैंने आपको कराना है ठीक है, चित्र देखर शब लिखे तो वो कैसे है, यह देखो चित्र देखर वर्ण लिखे वर्ण लिखे मैं मेरे पास जगा कम है तो मैं ऐसे ही लिख रही हूँ लिखे, आपने प्रॉपर लाइन्स में लिखना है आपको अगर हिंदी अभी लिखनी नहीं आ रही है तो आप लिख सकते हैं लूप एंड राइट लूप एंड राइट चित्र को देखो और उसके आगे आप लिखो तो जैसे सबसे पहले मैं यहां पर एक पिक्चर बनाओ दी तो आपने भी ऐसे एक पिक्चर बनानी है ठीक है, जैसे माल यह मैंने बना दिया यहां पर क्या बनाया? मैंगो, ठीक है? आम, तो इसके आगे आपने वर्ण लिखना है क्या पर आम होता है? आप और आम इसी तरह से मैंने यहां बनाया ठीक है? क्या है यह? एडी तो एडी कैसे होती है? ऐसे यह देखो ठीक है? एडी तो यहां क्या लिखेंगे? ए क्या पर एडी होता है? ठीक है? एडी दीक है विच्छे? आगे आप लिखेंगे यहां पर यह देखो यह क्या बन गया? उपहार तो क्या कौन उपहार होता है? पूप इसी तरह आप और भी मैं आपको परवा सकते हूँ क्या क्या लिखेंगे हम? जैसे यह यह जरी मैं आपको लिखे बता रही हूँ कुछ और पिक्चर्स हम बना सकते हैं यहां पर अब मेरे पास तो धैनी जगा जैसे यहां पर यह देखो यह क्या होता है? यहां पर क्या लिखोगे? अंग और अंगूर लिखेंगे ना? तिस इसी तरह यहां पर यह देखो एक और विक्चर्स बना देती हैं यहां पर छोटी सी ठीक है? यह क्या है? बूल ठीक है? यहां पर सिलाइया साथ में यह देखो ठीक है? यह क्या होगा? उन क्या है यह? उ उन उ उपखार ए एडी अंग अंगूर आ आम ऐसे आपको मैंने फाइप पिक्चर्स दी हैं ठीक है? इस तरह आपको पेपर में भी आएगा लुक एंड राइट ठीक है? देखो और लिखो तो क्या है? पिक्चर्स बनी है उससे क्या बनेगा? वरण किस वरण की विक्चर है? वो आपने अच्छी तरह से याद करना है तो एक बार मैं आपको रीड और भी करवा देती हैं सारा ही आपने मेरे साथ पढ़ना भी है तो पढ़ो बैच्छा अ अजगर अ अनार अ अध्रण फिर है आ आ आ आम आ आलू आ आ फिर है इ इ क्या होता है? इ इमली इ इमारल इ इस्थी फिर है इ इ इद इ इद इ इद पिर इसके बार है यह देखो उ उल्लू उ उपहार उ उपबन फिर है उ उ उन उ उन उ उपर फिर है री री रिशी री रिशर री रितू फिर है ए ए एरी ए एल्बम ए एक ठीक है यह पिक्टिस पता होनी जाहिए तभी आप इनका look and write तर सकते हो ए एन, ए एरावर, ए एलान फिर है ओ ओ ओ ओखली ओ ओडनी ओ ओस फिर है आव आव और आव औजा आव और्षदी फिर है अंग अंगूर अंग अंडा फिर है अखाली clear बिटा तो यह था अ से आहकर ठीक है बिच्चा आपने यह अच्छी तरह से सीखनी है सारी चीजे ठीक है पढ़ना भी सीखना है लिखना भी सीखना है आज आपके स्वर जो हैं वो पूरे हुए तो देख लो आपके यह वन, टू, टी, फोर, फाइप, स्विक, सेवन, एक, नाइन, टेन, इलेवन इलेवन स्वर होते हैं इतने स्वर होते हैं अ से आउ तक ग्यारा स्वर होते हैं यह ध्वनिया होती है अनुनासिक और अनुस्वार ठीक है अंग अहा तो ये सारे 11 स्वर हैं और ये अनुनासिक और अनुस्वार धनिया है ठीक है ये आपने अच्छी तरह से याद रखना है इनकी शाहिता से हम आओगे मात्राइं जो है वो परेंगे अब मैं आपको व्यंजन लिखना सिखाऊंगी तो हम पीरियड में क्या कर हैंगे व्यंजन लिखना सिखेंगे ठीक है वच्छा आज के लिए इतना ही धन्यवाद